हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं दिलीप कुमार यादव, आप सभी लोगों का Optimum Education Guidance पे स्वागत है। दोस्तों, आज हम वन लाइनर क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे। इसमें आप लोगों को साइंस से रिलेटिव, यानी कि आप साइंस से रिलेटिव कोई सा भी एग्जाम दे रहे हो, चाहे वो ssc हो, बैंक हो, रेलवे हो, व्यापम हो, या स्टेट लेवल के कोई सी भी टीजीटी, पीजीटी, मतलब जिसमें भी साइंस पूछी जा रही हो, तो यानी कि ये सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। तो चलिए क्वेश्चनों की ओर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, अगर क्वेश्चन पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन की ओर। अनुवांशिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो अनुवांशिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो डब्ल्यू वेटसन ने। तो किसने किया था? डब्ल्यू वेटसन ने। डब्ल्यू वेटसन ने। ठीक, अगला है कि अनुवांशिकी क्या होती है? तो अनुवांशिकी है क्या, जेनेटिक्स है क्या? तो अनुवांशिकी मतलब कि जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम अनुवांशिकी, अनुवांशिकता तथा विभिन्नता का अध्ययन करते हैं, क्या कहलाता है? अनुवांशिकी कहलाता है। तो क्या लिखेंगे? जिसमें अनुवांशिकता या विभिन्नता का अध्ययन करते हैं, विभिन्नता का अध्ययन करते हैं, क्या कहलाती है? अनुवांशिकी कहलाती है। ठीक, अगला है कि हाइड्रोजन, हीलियम और अन्य आयनित गैसों के तारों तारे के बीच धूल के बादल को क्या कहा जाता है? तो उनके यानी कि जो बीच में धूल होती है, तो धूल के बादलों को क्या कहा जाता है? तो नेब्यूला कहते हैं, नेब्यूला। नेक्स्ट क्वेश्चनों की ओर। अगला है कि कोशिका अनुवांशिकी की स्थापना किसके की, ए, किसने की? तो किसने की थी? जो कोशिका अनुवांशिकी थी तो उसकी स्थापना किसने किया था? मूलर ने।
अगला है मानव अनुवांशिकी का जनक। तो मानव अनुवांशिकी का जनक किसको बोला जाता है? तो एक गॉड को, ए गॉड को, गॉड। ठीक, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन कि थर्मोस्कोप और प्रारंभिक थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? तो जो थर्मोस्कोप है और जो थर्मामीटर है तो उसका आविष्कार किसने किया था? तो सर क्रिस्टोफर रेन ने, सर क्रिस्टोफर क्रिस्टोफर रेन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला है कि युग्म विकल्पी एलील शब्द किसने दिया? तो एलील जो है, एलील वर्ड किसने दिया था? तो अगर बात करें हम एलील की, तो एलील वर्ड भी किसने दिया है? तो वेटसन ने ही दिया है। अगला है वंशागति की इकाइयां। तो वंशागति की जो इकाइयां होती हैं, यूनिट्स होती है, वह कौन होती हैं? तो जीन होती हैं। अगला है सग समयुग्मजी एवं विषमयुग्मजी शब्द किसने दिया था? तो यह शब्द किसने दिया था? तो दिया था ये भी बेटसन ने ही। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि जीन प्रारूप क्या है? तो जीन प्रारूप क्या कहलाता है? तो यानी कि जो अनुवांशिकी संगठन को प्रदर्शित करता है, तो जो अनुवांशिकी संगठन को प्रदर्शित करता है वह क्या कहलाता है? जीन प्रारूप कहलाता है। आनुवांशिकी संगठन को प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट है कि बहुयुग्म विकल्पता का उदाहरण है। तो जो बहुयुग्म विकल्पता है तो उसका उदाहरण कौन है? तो जो अपना एबीओ ब्लड ग्रुप होता है। ठीक, तो एबीओ जो ब्लड ग्रुप होता है यह किसका उदाहरण है? तो बहुयुग्म विकल्पता का। तो अपना राइट आंसर क्या है? एबीओ। अगला है वंशागति तथा गुणसूत्री सिद्धांत किसने दिया था? तो यह सिद्धांत किसने दिया था? तो शॉर्टन तथा बोवरी ने, शॉर्टन तथा बोवरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चनों की ओर कि अगला है कि टिड्डे में किस प्रकार का लिंग निर्धारण पाया जाता है? तो जो टिड्डे होते हैं तो टिड्डे में किस प्रकार का लिंग निर्धारण पाया जाता है? तो जो फीमेल होती है तो फीमेल में एक्स एक्स, और जो मेल होता है तो मेल में क्या होता है? एक्स और ओ होता है। ठीक, और अगर बात करें कि जो मनुष्य में, तो मनुष्य में भी मानवों में जो फीमेल होती है एक्स एक्स होता है और मेल में एक्स वाई होता है। ठीक, अगला है जीन विनिमय कहाँ होता है? तो जो जीन विनिमय होता है यानी कि जो एक्सचेंजेस वह कहाँ होता है? तो यह मियोसिस के अर्धसूत्री विभाजन के मियोसिस फर्स्ट में अर्धसूत्री विभाजन के जो प्रोफेज की अवस्था होती है, तो प्रोफेज में कौन कौन सी होती है? लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पेक्टिन, डाइकाइनिस, है ना। तो उसी में तो पेक्टिन स्टेज पे होता है। किस पे? पेक्टिन स्टेज पे, पेक्टिन स्टेज पे। अगला है डाउन सिंड्रोम होने का कारण है। तो जो डाउन सिंड्रोम होता है, तो डाउन सिंड्रोम किसकी वजह से होता है? तो ट्राइसोमी की वजह से। ट्राइसोमी क्या है? डाउन डाउन सिंड्रोम में क्या होता है कि जो 21वें नंबर का क्रोमोसोम होता है, कौन सा? 21वें। तो 21वें नंबर के क्रोमोसोम में यानी कि उसमें क्या रहते हैं? दो रहते हैं, लेकिन उसके यानी कि एक अलग अतिरिक्त एक्स क्रोमोसोम का जुड़ जाना वह किसका है? डाउन सिंड्रोम कहलाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन कि गायनेको गायनेकोमेस्टिया क्या है? तो गायनेकोमेस्टिया क्या होता है कि नर में स्तन का विकास हो जाना, यानी कि जो मेल होते हैं, मेल में स्तन का विकास हो जाना क्या कहलाता है? गायनेकोमेस्टिया कहलाता है। नर में स्तनों का विकास। नेक्स्ट है कि उत्परिवर्तन शब्द किसने दिया था? जो म्यूटेशन है, तो म्यूटेशन शब्द किसने दिया था? तो ह्यूगो डी व्रीज ने दिया था। ह्यूगो डी व्रीज ने। ठीक, अगला है किसने उत्परिवर्तन को स्पोर्ट्स कहा है? तो जो म्यूटेशन होता है, म्यूटेशन को स्पोर्ट्स किसने कहा है? तो डार्विन ने। म्यूटेशन क्या होता है, उत्परिवर्तन क्या होता है कि जीवों में आकस्मिक होने वाले आकस्मिक होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं? यानी कि अचानक होने वाले परिवर्तन को म्यूटेशन कहते हैं। ठीक, अगला नेक्स्ट कि बिंदु उत्परिवर्तन का उदाहरण है। तो बिंदु उत्परिवर्तन का उदाहरण कौन है? तो sickle cell anaemia, sickle cell anaemia रोग। ठीक, अगला है थैलेसीमिया की खोज। तो थैलेसीमिया की खोज किसने किया था? तो कूले ने किया था। कूले ने किया था, कब किया था? तो 1925 में। अगला है अल्फा थैलेसीमिया नियंत्रित होता है। तो जो अल्फा थैलेसीमिया होता है वह किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो एच बी ए जीन के द्वारा होता है। ठीक, मतलब कि जो सोलह सोलहवें नंबर के क्रोमोसोम होते हैं उनके द्वारा या एच बी ए जीन के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला है कि एकादि सूत्रता को कैसे दर्शाते हैं? तो जो मोनोसोमी होती है एकादि सूत्रता, उसको कैसे दर्शाते हैं? तो टू एन प्लस वन। ठीक। अगला है कि उत्परिवर्तन उत्पन्न करने वाले कारक हैं, तो जो म्यूटेशन उत्पन्न करने वाले कारक हैं उनको क्या बोलते हैं? उत्पर उत्परिवर्तिजन बोलते हैं, उत्परिवर्तजन बोलते हैं। ठीक। नेक्स्ट है कि लाल वर्णांधता को क्या कहते हैं? तो लाल वर्ण लाल वर्णांधता को क्या बोलते हैं? तो ड्यूटरनोपिया बोलते हैं। सॉरी, लाल वर्णांधता को प्रोटोनोपिया बोलते हैं, हरा वर्णांधता को ड्यूटरनोपिया बोलते हैं। तो लाल वर्णांधता को क्या बोलते हैं? लाल वर्णांधता को बोलते हैं क्या? प्रोटोनोपिया, प्रोटोनोपिया। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन कि हीमोफीलिया की खोज की, तो हीमोफीलिया की खोज किसने किया था? तो जॉन ओट्टो ने किया था, जॉन ओट्टो ने। अगला है वर्णांधता की खोज, तो वर्णांधता की खोज किसने किया था? तो हॉर्नर ने किया था। ये आ गया कि हरी वर्णांधता को यह भी कहते हैं, तो हरी वर्णांधता को क्या बोलते हैं? तो ड्यूटरनोपिया बोलते हैं, deuteranopia, D U T E R, deuteranopia. ठीक। अगला है कि मेंडेलियन विकार किसके कारण उत्पन्न होते हैं? तो जो मेंडेलियन विकार होते हैं वह किसके कारण होते हैं? तो जीन उत्परिवर्तन के कारण, जीन म्यूटेशन के कारण ये उत्पन्न होते हैं, जीन उत्परिवर्तन के कारण, उत्परिवर्तन के कारण। नेक्स्ट है कि पूर्ण संलग्नता पाई जाती है, तो जो कंप्लीट संलग्नता होती है वह किसमें पाई जाती है? तो नर ड्रोसोफिला में, नर ड्रोसोफिला में। अगला है परागण की बाह्य चोल परत किस पदार्थ की बनी होती है? तो जो परागण होते हैं, परागकण, तो उनकी जो बाह्य चोल होती है, बाहरी लेयर, वह किसकी बनी होती है? तो स्पोरोपोलेन की बनी होती है, स्पोरोपोलेन की। ठीक, पोलेनिन।
कोएनिन की बनी होती है। ठीक, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन कि बीजांड का अन्य नाम है, तो बीजांड का और अन्य नाम क्या होता है? तो इसको क्या बोलते हैं? गुरु बीजाणु धानी बोलते हैं, गुरु बीजाणु धानी। अगला है कि भ्रूण कोश का अन्य नाम है, तो जो भ्रूण कोश होता है तो भ्रूण कोश का अन्य नाम क्या होता है? मादा युग्मकोद्भिद बोलते हैं, मादा युग्मकोद्भिद बोलते हैं। नेक्स्ट है बिना निषेचन के फल के निर्माण को क्या कहते हैं? तो जो बिना निषेचन, बिना फर्टिलाइजेशन के फल बनता है तो उसको क्या बोलते हैं? अनिषेक फल, निषेक फल। नेक्स्ट क्वेश्चन कि फल जो अंडाशय से विकसित होते हैं, तो जो यानी कि ओवरी से विकसित होते हैं ऐसे फल को क्या बोलते हैं? ट्रू फल्स बोला जाता है, यानी सत्य फल कहलाते हैं। अगला है बीजांड के किस सिरे पर क्रियात्मक गुरु बीजाणु पाया जाता है? तो जो बीजांड के किस सिरे पर पाया जाता है? तो निभागी सिरे पर, निभागी सिरे पर। अगला है लघु बीजाणुजन क्या है? तो जो लघु बीजाणुजन होता है वह क्या होता है कि यानी कि जो लघु बीजाणु मातृ सेल्स होती हैं, तो जो मदर सेल्स होती हैं तो उनसे लघु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया क्या? जो माइक्रोस्पोर, माइक्रोस्पोर मदर सेल होती हैं, माइक्रोस्पोर मदर सेल यानी जो लघु बीजाणु मातृ कोशिकाएं होती हैं उनसे किसका निर्माण होना? लघु बीजाणु का, माइक्रोस्पोर का, लघु बीजाणु का निर्माण के निर्माण की प्रक्रिया। तो जो माइक्रोस्पोर लघु बीजाणु मदर सेल्स होती हैं, लघु बीजाणु मातृ कोशिकाओं से लघु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया क्या कहलाती है? लघु बीजाणु जन कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि गुरु बीजाणुजन क्या है? तो देखो जैसे ही अभी हमने लघु बीजाणुजन बताया, वैसे ही गुरु बीजाणुजन है कि इसमें क्या होता है कि जो मेगा स्पोर मदर सेल्स होती हैं उसमें कौन थी? माइक्रो स्पोर। इसमें मेगा स्पोर मदर सेल्स के द्वारा मेगा स्पोर का फॉर्मेशन बनने की प्रोसेस क्या कहलाती है? गुरु बीजाणुजन कहलाती है। तो क्या मेगा स्पोर यानी लिख दें गुरु बीजाणु मातृ कोशिका से गुरु बीजाणु के निर्माण की प्रक्रिया, के निर्माण की प्रक्रिया। नेक्स्ट है वायु द्वारा परागण को क्या कहते हैं? तो जो पॉलिनेशन किसके द्वारा होता है? वायु के द्वारा। तो इसको क्या बोला जाता है? तो उसको बोलते हैं एनिमोफिली, एनिमोफिली। अगला है कीटों द्वारा परागण। तो जो कीटों के द्वारा पॉलिनेशन होता है, परागण होता है, उसको क्या बोलते हैं? एंटोमोफिली, एंटोमोफिली। नेक्स्ट कि पुष्प का लघु बीजाणु पर्ण कौन है? तो जो फूल होते हैं, फूल का लघु बीजाणु पर्ण कौन होता है? तो पुंकेसर होता है, पुंकेसर। अगला है पक्षियों द्वारा परागण। तो पक्षियों द्वारा जो परागण होता है उसको क्या कहते हैं? तो ऑर्निथोफिली कहते हैं, ऑर्निथोफिली। अगला है परिभाषित किया था आर्थर को। तो आर्थर को किसने परिभाषित किया था? तो ट्रॉन्सले ने। अगला है किसे औरम कहा जाता है? तो औरम किसको कहा जाता है? तो सोना को। तो औरम किसको कहते हैं? सोना को औरम कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पराग किट बनी होती है, तो जो पराग किट होती है वह किसकी बनी होती है? तो वह लिपिड की और कैरोटिनॉइड की बनी होती है। किसकी? लिपिड एवं कैरोटिनॉइड की। नेक्स्ट है रेखी चतुष्क किसमें पाया जाता है? तो ये किसमें पाया जाता है? जो रेखी चतुष्क होता है तो हेलोफिला में पाया जाता है।
ठीक, अगला है सबसे छोटा परागकण। तो सबसे छोटा परागकण किसमें होता है, किसका होता है? तो मायोसायोटिस का होता है, मायोसोटिस का होता है। और लेंथ की अगर बात करें तो कितना होता है? Zero point zero zero six M M होता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन कि यूविस्काय का स्रावण, तो यूविस्काय का स्रावण किसके द्वारा होता है? तो टेपेटम के द्वारा होता है, टेपेटम के द्वारा। अगला है पराग कोश की पोषक परत। तो पराग कोश की जो पोषक परत है वह कौन कहलाती है? तो टेपेटम ही कहलाती है, टेपेटम। अगला है मेलेकोफिली क्या है? तो मेलेकोफिली क्या है कि जो पॉलिनेशन होता है किसके द्वारा? स्नेल या स्लग्स के द्वारा होता है। तो जो पॉलिनेशन स्नेल या स्लग्स के द्वारा हो वह क्या कहलाता है? मेलेकोफिली कहलाता है। तो pollination by snail and slugs. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि भ्रूणपोष, भ्रूणपोष का सबसे सामान्य प्रकार है। तो जो भ्रूणपोष का सबसे सामान्य प्रकार क्या है? तो केंद्रकीय प्रकार का भ्रूणपोष, केंद्रकीय प्रकार का भ्रूणपोष। नेक्स्ट, बीजांडकाय का गुणिता स्तर। तो बीजांडकाय का गुणिता स्तर जो कैसा होता है? टू एन होता है, मतलब डिप्लॉयड होता है, द्विगुणित होता है। अगला है परिपक्व अंडाशय को कहते हैं। तो जो मैच्योर अंडाशय होता है, मैच्योर ओवरी, उसको क्या बोलते हैं? फल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि झूठ का पता लगाने वाला यंत्र किस नाम से जाना जाता है? दोस्तों आप लोग जान लीजिए कि झूठ का पता लगाने वाला यंत्र भी आ गया है, इसलिए आप लोग झूठ कम बोला करिए, ठीक ना। आ, आ, जो सीबीआई जांच होती है और ये सब इन जांच होती है, तो इनमें झूठ के पता लगाने के लिए एक मशीन का प्रयोग किया जाता है। तो वह कौन सी होती है, कौन सा यंत्र है? तो पॉलीग्राफ। आप लोग मूवी वगैरह में देखे होंगे, है ना। अगला है सबसे बड़ा पुष्प। तो सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? तो रेफ्लेशिया एर्नोल्डियाई है, रेफ्लेशिया। ठीक, अगला है सबसे छोटे बीज। तो सबसे छोटा बीज किसका होता है? तो ऑर्किड्स का, ठीक, अगर लेंथ की बात करें तो कितना होता है? 28 से 33 म्यूजी के बराबर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन कि परागण, परागण की प्रक्रिया किनमें होती है? तो जो पॉलिनेशन की प्रोसेस है वह किसमें होती है? तो जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में। जिम्नोस्पर्म एंड एंजियोस्पर्म में। ठीक, अगला है परागकण को किसमें संग्रहित किया जाता है? तो परागकण को किसमें से संग्रहित किया जाता है? तो जो लिक्विड नाइट्रोजन होता है तो उसमें, और कितने डिग्री सेंटीग्रेड पे रहता है? तो माइनस वन नाइन्टी सिक्स द्रवित नाइट्रोजन पे। जो टेम्परेचर रहता है वह कितना? Minus one ninety six degree centigrade पे। ठीक, अगला है शब्द बाह्यचोल व अंतःचोल किसने दिया? तो जो बाह्यचोल है और अंतःचोल है वह शब्द किसने दिया था? तो फ्रिस्ट ने दिया था। और कब दिया था? तो 1837 में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि परिभ्रूण पोष के उदाहरण है। तो भरी सॉरी परिभ्रूण पोष के उदाहरण कौन है? तो ब्लैक पेपर और बीट हैं। ब्लैक पेपर काली मिर्च एंड बीट। अगला है केरेंकल का उदाहरण है। तो केरेंकल का उदाहरण कौन है? तो जो अरंडी होती है। अगला है टेपेटम कोशिकाएं बहुकेंद्रकी होती हैं या एक केंद्र की? तो जो टेपेटम सेल्स होती हैं वह मल्टी सेलुलर होती हैं, सॉरी मल्टी न्यूक्लिएट या यूनिन्यूक्लिएट। तो कैसी होती हैं ये? मल्टी न्यूक्लिएट होती हैं, मल्टी न्यूक्लिएट। नेक्स्ट क्वेश्चन कि परागकोश की सबसे भीतरी परत है। तो परागकोश की सबसे भीतरी परत कौन सी होती है? तो टेपेटम ही होती है। अगला है मानव शरीर में सबसे बड़ी पेशी। तो सबसे बड़ी पेशी कौन सी होती है? तो ग्लूटस मैक्सिमस होती है, ग्लूटस मैक्सिमस। ठीक, अगला है मानव शरीर की सबसे लंबी पेशी। तो सबसे लंबी पेशी कौन सी होती है? तो सार्टोरियस मसल होती है।
सार्टोरियस मसल। ठीक, नेक्स्ट। अगला क्वेश्चन है कि कंडराएं क्या हैं? तो जो कंडराएं होती हैं वह क्या करती हैं? तो यह जो, जो बोन होती हैं तो ये क्या करती हैं? कंकाली पेशियों को अस्थियों से जोड़े जोड़ती हैं। कंकाली पेशियों को अस्थियों से जोड़ना। और जो स्नायु होता है, लिगामेंट होता है, तो लिगामेंट क्या करता है? तो लिगामेंट क्या करता है कि अस्थि को दूसरी अस्थि से जोड़ता है, यानी कि बोन टू बोन, यानी कि अस्थि को अस्थि से जोड़ना क्या कहलाता, कौन करता है? तो स्नायु, लिगामेंट। ठीक, अगला हृदय पेशियां। तो जो हृदय पेशियां होती हैं वह कौन सी होती हैं? तो इस जो अपनी रिफ होती है या इनवॉलेंट्री होती है, ये कौन सी होती हैं? हृदय पेशियां होती हैं। इनवॉलेंट्री। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन कि पेशियों में लैक्टिक अम्ल के एकत्रीकरण एकत्रीकरण से होता है। तो अगर हमारी मसल्स में लैक्टिक अम्ल का जमाव हो गया है तो क्या होता है? हमें थकान महसूस होने लगती है, तो पेशी थकान होती है। नेक्स्ट है कि खोपड़ी में पाई जाने वाली संधियां। तो जो खोपड़ी में कौन सी ज्वाइंट पाई जाती है? तो अगर बात करें हम खोपड़ी में, तो खोपड़ी में कौन सी पाई जाती है? तो सिवनी जोड़ पाई जाती है। और घुटने की संधि को क्या कहते हैं? तो घुटने में कौन सी ज्वाइंट पाई जाती है? तो घुटने में कब्जा संधि पाई जाती है। कब्जा संधि मतलब कि देखो, अगर हम पैर को क्या कर रहे हैं, ऊपर से नीचे, यानी कि खाली एक ही दिशा में मोड़ पा रहे हैं। जैसे आप दरवाजे को देखो एक ही दिशा पे, यानी कि वो कर सकते हो, वो यानी कि उसको पूरा राउंडेड नहीं घुमा सकते हैं। ये कौन सी है? कब्जा संधि। फिर अगला है कि प्रथम ग्रैव कशेरुका है। तो प्रथम ग्रैव कशेरुका कौन है? तो एटलस। अगला है ह्यूमरस व अंश मेखला के बीच पाई जाने वाली संधि। तो जो ह्यूमरस और अंश मेखला है तो इसके बीच कौन सी संधि पाई जाती है? तो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट, कंदुक खल्लिका संधि।
Ball and socket, socket joint. ठीक, अगला है पतला तंतु कितने प्रोटीन से निर्मित है? तो जो पतला तंतु होता है कितने प्रोटीन से निर्मित होता है? तो तीन। कौन कौन से? एक्टिन, ट्रोपोमाइसिन, एक्टिन हो गया, ट्रोपोमाइसिन हो गया और ट्रोपोनिन हो गया, ट्रोपोनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन कि कौन सा खनिज तत्व पेशी में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है? तो कौन सा पाया जाता है? तो पोटेशियम, पोटेशियम। नेक्स्ट है कि पेशी संकुचन का फिसलन तंतु सिद्धांत किसने दिया था? तो यह किसने दिया था? तो A F Huxley, A F Huxley and किसने? एच ई हेक्सले ने। अगला है पेशियों की उत्पत्ति होती है, तो जो मसल्स की पेशियों की उत्पत्ति होती है वह कहाँ से होती है? तो मीजोडर्म से। नेक्स्ट क्वेश्चन कि किस प्रकार की तरंगों का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? तो कौन सी तरंगों का उपयोग किया जाता है? तो अवरक्त तरंगों का, अवरक्त तरंगों का। अगला है ऑस्टियोपोरोसिस किस रोग से संबंधित है? तो यह किस रोग से संबंधित है? तो हड्डियों से। हड्डियां जब वयस्क हो जाते हैं तो हड्डियां भंगुर होने लगती हैं, उसको क्या बोलते हैं? ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं। अगला है सूर्य को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो सूर्य को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? हेलियोस्कोप का, हेलियोस्कोप का। नेक्स्ट है कि मानव इंसुलिन को सर्वप्रथम किसने तैयार किया? तो जो मानव इंसुलिन है उसको सबसे प्रथम, सबसे पहले किसने किया था? तो इली लिली ने किया था, इली लिली ने। और ये कहाँ, और ये कहाँ किया गया था? तो एक अमेरिकन कंपनी के द्वारा किया गया था। ठीक, अगला है, अगला है कि कॉटन बोलवर्म्स को नियंत्रित करने वाली, तो कॉटन बोलवर्म्स को कौन नियंत्रित करता है? तो क्राई सेकेंड जीन, क्राई सेकेंड और क्राई फर्स्ट। ठीक, अगला है तेल को खाने वाला जीवाणु, तो जो तेल को खाता है वह कौन सा बैक्टीरिया है? तो स्यूडोमोनास प्यूटिडा, स्यूडोमोनास प्यूटिडा।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि डीएनए में इलेक्ट्रोफोरेसिस को देखने के लिए किससे अभिरंजित किया जाता है? तो जो इलेक्ट्रोफोरेसिस होती है, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, तो उसमें हम कौन सी डाई का उपयोग करते हैं? तो इथिडियम ब्रोमाइड का, इथिडियम ब्रोमाइड का। ठीक, अगला है लाभकारी जीन के प्रवर्धन की तकनीक। तो जो लाभकारी जीन के प्रवर्धन की तकनीक होती है वह क्या, कौन सी होती है, क्या कहलाती है? तो पीसीआर है, polymerase chain reaction, polymerase chain reaction. ठीक, अगला है लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण। तो लहसुन में क्या पाया जाता है जिसकी वजह से वह गंध होती है? तो उसमें उसके सल्फर यौगिक के कारण, सल्फर यौगिक के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला है कि ऐसे एंजाइम जो सेलुलोज से निर्मित कोशिका भित्ति का लयन करते हैं तो वह कौन कहलाते हैं, कौन है? तो सेलुलोज एंजाइम, सेल्यूलोज एंजाइम। अगला है कि पीवीआर 322, पीवीआर 332 की खोज किसने किया था? ये क्या है, एक वेक्टर होते हैं, तो इसकी खोज किसने किया था? तो बॉलीवर एवं रॉड्रिगेज ने किया था, बॉलीवर एवं रॉड्रिगेज ने या रॉड्रिगेज ने किया था। ठीक, अगला है एक ऐसा जंतु वायरस जिसका उपयोग संवाहक की तरह होता है, तो वह कौन सा वायरस होता है? तो रेट्रोवायरस। नेक्स्ट कि प्लाज्मिड की खोज, तो प्लाज्मिड की खोज किसने किया था? तो लेडरबर्ग एंड हेज ने किया था, लेडरबर्ग एवं हेज ने। अगला क्वेश्चन है कि अनुवांशिक अभियांत्रिकी के जनक, तो अनुवांशिक अभियांत्रिकी के जनक कौन है? तो पॉल वर्ग हैं, पॉल वर्ग। नेक्स्ट है वांछित डीएनए के अन्य नाम है, तो जो वांछित डीएनए होता है उसके और अन्य नाम क्या है? तो टारगेट डीएनए, टारगेट डीएनए हो गया, सोर्स डीएनए हो गया, सोर्स डीएनए और passenger DNA, passenger DNA. Next question.
कि क्या वासा रेक्टा कॉर्टिकल नेफ्रॉन में पाई जाती है? तो क्या यह जो वासा रेक्टा कॉर्टिकल होती है तो वह पाई जाती है नेफ्रॉन में या नहीं? तो यह यानी अल्प विकसित होती है या अनुपस्थित ही होती है? तो लिख सकते हैं अपन अनुपस्थित या अल्प विकसित। अगला है प्लेटीहेलमिन्थीस संघ के प्राणियों का उत्सर्जी अंग है। तो इसकी यानी कि इसका उत्सर्जी अंग क्या होता है? तो ज्वाला कोशिका। अगला है क्रस्टेशियंस का उत्सर्जी अंग। तो क्रस्टेशियंस का उत्सर्जी अंग क्या कहलाता है? तो ग्रीन ग्लैंड्स कहलाती हैं, ग्रीन ग्लैंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन कि कीटों का उत्सर्जी अंग, तो कीटों का उत्सर्जी अंग क्या है? मेलपीघी नलिकाएं हैं, मेलपीघी नलिकाएं। अगला नेक्स्ट है कि केचुए का उत्सर्जी अंग, केचुए का उत्सर्जी अंग कौन होता है? तो किडनी होती है, वृक्क। अगला है नेक्स्ट क्वेश्चन कि कॉर्टिकल क्षेत्र में पाए जाने वाले नेफ्रॉन के भाग, तो कॉर्टिकल क्षेत्र में जो नेफ्रॉन के भाग होते हैं कौन कौन से हो गया? पीसीटी, डीसीटी और मेल्पीघियन कॉर्पेसल्स होती हैं, मेल्पीघियन कॉर्पेसल्स। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि ऑर्निथीन चक्र या यूरिया चक्र कहाँ चलता है? तो जो ऑर्निथीन चक्र होता है और यूरिया चक्र ये कहाँ चलते हैं? तो लीवर में, यकृत में। कहाँ चलते हैं? यकृत में, लीवर में। ठीक, अगला है कि एक वृक्क में कितने नेफ्रॉन पाए जाते हैं? तो एक जो वृक्क होता है किडनी में, तो उसमें लगभग कितने नेफ्रॉन पाए जाते हैं? तो लगभग दस लाख पाए जाते हैं, लगभग दस लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन की छिपकलियों एवं सर्पों का नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थ, तो इनका अपशिष्ट पदार्थ कौन होता है? तो यूरिक अम्ल होता है, यूरिक अम्ल। इनका उत्सर्जी पदार्थ कौन होता है? यूरिक अम्ल।
अगला है कि किस शिरा में यूरिया की सबसे कम सांद्रता पाई जाती है? तो कौन सी शिरा में यूरिया की सबसे कम सांद्रता पाई जाती है? तो वृक्क शिरा में। अगला है रक्त में यूरिक अम्ल का उच्च स्तर, तो कौन होता है यू, उच्च स्तर कौन करता है? तो गाउट के द्वारा। ठीक। अगला है मकड़ियों का उत्सर्जी पदार्थ, तो मकड़ियों का उत्सर्जी पदार्थ क्या होता है? तो ग्वानिन होता है। क्या होता है? ग्वानिन। अगला है नेक्स्ट क्वेश्चन कि विभाज्योतकों में कोशिका भित्ति बनी होती है, तो जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स होती हैं तो उनकी जो सेल वॉल होती है वह किसकी बनी होती है? तो सेल्यूलोज की, सेल्यूलोज की। अगला है पौधे का वह भाग जो वायरस संक्रमण से अप्रभावित रहता है वह कौन होता है? तो विभज्योतक टिश्यू में, जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं वह अप्रभावित रहते हैं, विभज्योतक ऊतक। अगला है द्वितीय विभज्योतक का उदाहरण है, तो जो सेकेंडरी मेरिस्टेमेटिक होता है, विभज्योतक होता है, वो उसका कौन है? तो पार्श्व विभज्योतक, पार्श्व विभज्योतक। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन कि किस विभज्योतक में विभाजन केवल एक ही तल में होता है? तो किस विभज्योतक में? तो पट्टी विभज्योतक में, पट्टी विभज्योतक पे। अगला है किस विभाज्योतक में विभाजन सभी संभव तलों में होता है? तो किस विभाज्योतक में जो विभाजन होता है सभी तलों में एक समान होता है, तो किसमें होता है? तो मांस मेरिस्टम में, मांस मेरिस्टम में। ठीक। अगला है कि मृदुतक जो उत्प्लावकता प्रदान करता है वह कौन है? तो वह है एरेनकाइमा, एरेनकाइमा जो वायु तक, वायुतक कहलाता है। ठीक, क्या है? वायु तक। अगला क्वेश्चन है कि मृदुतकी कोशिकाएँ जो अपशिष्ट पदार्थों का संग्रह करती हैं, जैसे टेनिन हो गया, तेल हो गया, कैल्शियम ऑक्सलेट हो गया, ये कौन होती हैं? तो ये आइडियोब्लास्ट होती हैं, आइडियोब्लास्ट सेल्स, ब्लास्ट आइडियोब्लास्ट सेल्स, या इन्हीं को क्या बोलते हैं? विचित्र कोशिका, विचित्र कोशिकाएँ। ठीक, अगला है जीवित यांत्रिक ऊतक। तो जीवित यांत्रिक ऊतक कौन कहलाता है? तो कोलेनकाइमा, कोलेनकाइमा, या इसी को क्या बोलते हैं? स्थूल कोड़ोतक। हिंदी में नाम तो लेने बहुत कठिन पड़ते हैं मेरे को, कोड़ोतक, इसलिए मैं एक काम करता हूं, इंग्लिश से ही नाम लिखे दे रहा हूं, है ना। अगला है कि जड़ों व एक बीजपत्री तनों में तो कौन पाया जाता है? तो जो कोलेनकाइमा होता है वह क्या होता है? एब्सेंट होता है और बाकी सभी पाए जाते हैं। तो क्या कोलेनकाइमा एब्सेंट होता है, कोलेनकाइमा एब्सेंट होता है, अनुपस्थित होता है। ठीक, अगला नेक्स्ट कि ब्रेकी स्केलेरॉइड दृढ़ कोशिकाएं जो होती हैं तो कौन होती हैं? तो ये होती हैं क्या, यानी कि ये जो अस्थित फलों के गुर्दे में पाई जाती हैं। किसमें? कि जो ये आष्ठिल फलों के गुर्दे में पाई जाती हैं, फलों के गुर्दे में पाई जाती हैं। जैसे एग्जाम्पल में देख लो, एग्जाम्पल में क्या है? नाशपाती, नाशपाती। अगला है कपास के लंबे रेशे। तो जो कपास के लंबे रेशे होते हैं, तो कपास के लंबे रेशे क्या कहलाते हैं? लिंट कहलाते हैं। ठीक, लिंट। अगला है कि प्राथमिक जाइलम का निर्माण होता है। तो जो प्राथमिक जाइलम होता है, प्राइमरी जाइलम, तो प्राइमरी जाइलम का निर्माण कहाँ होता है? तो प्रोकैम्बियम से, प्रोकैम्बियम से, प्रोकैम्बियम से। ठीक, अगला है नेक्स्ट क्वेश्चन कि द्वितीयक जाइलम का निर्माण होता है। तो सेकेंडरी जाइलम का निर्माण किससे होता है? तो वैस्कुलर कैम्बियम से, वैस्कुलर कैम्बियम के द्वारा। नेक्स्ट है जिम्नोस्पर्म में संवहन ऊतक है। तो जो जिम्नोस्पर्म होता है, तो जिम्नोस्पर्म में संवहन ऊतक कौन होता है? तो इसमें ट्रैकिड्स होती हैं, वाहिनिकाएं, ट्रैकिड्स या वाहिनिका।
अगला है जिम्नोस्पर्म में वाहिकाएं, तो जिम्नोस्पर्म में जो वाहिकाएं होती हैं वह एब्सेंट होती हैं, अनुपस्थित होती हैं। ठीक, अगले क्वेश्चन की ओर कि जो जाइलम होते हैं, तो जाइलम के जो तंतु होते हैं, तो जाइलम तंतु किसके बने होते हैं? तो जाइलम तंतु किसके बने होते हैं? स्क्लेरेन्काइमा के, स्क्लेरन स्क्लेरेन्काइमा के। ठीक, अगला है चालनी कोशिका पाई जाती है, तो जो चालनी कोशिका होती है, सीव सेल्स होती हैं, वह किसमें पाई जाती हैं? तो जिम्नोस्पर्म में, जिम्नोस्पर्म में। अगला है चालनी नलिका तत्व में केंद्रक, तो अगर बात करें कि देखो जो चालनी चालनी कोशिकाएं होती हैं, सीव सेल्स होती हैं, वह किसमें पाई जाती हैं? जिम्नोस्पर्म में पाई जाती हैं। ठीक, और अगर बात की जाए कि इनमें जो केंद्रक होता है, चालनी चालनी नलिका तत्व में केंद्रक जो होता है, तो केंद्रक कैसा होता है? इनमें एब्सेंट होता है, अनुपस्थित होता है। तो क्या लिखेंगे कि केंद्रक अनुपस्थित होता है, केंद्रक अनुपस्थित होता है, अनुपस्थित होता है। ठीक, अगला क्वेश्चन कि सह कोशिकाएं पाई जाती हैं, तो सह कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? तो ये सह कोशिकाएं पाई जाती हैं किसमें? एंजियोस्पर्म में, एंजियोस्पर्म में। ठीक, अगला है विशिष्ट ऊतक, तो जो स्पेशल टिश्यू होते हैं, तो स्पेशल टिश्यू कौन-कौन होते हैं? तो एक हो गया लैक्टिफेरस, एक हो गया लैक्टिफेरस टिश्यू और दूसरा होता है ग्लैंडुलर टिश्यू। ठीक, कौन-कौन? एक होता है लैक्टिफेरस, लैक्टिफेरस टिश्यू और दूसरा होता है कौन सा? Glandular tissue, glandular tissue. Next question की पादप दुग्ध, तो जो प्लांट मिल्क होता है, तो प्लांट मिल्क, मिल्क कौन कहलाता है? तो लेटेक्स कहलाता है, लेटेक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पपीता के लेटेक्स में होता, लेटेक्स में होता है, तो पपीता के लेटेक्स में क्या पाया जाता है? तो पेपेन एंजाइम पाया जाता है। क्या पाया जाता है? Papain enzyme, papain enzyme.
नेक्स्ट क्वेश्चन कि अफीम प्राप्त होती है, तो अफीम किससे प्राप्त होती है? तो पेपेवर सोमनीफेरम से, पेपेवर सोमनीफेरम से। अगला है लौंग के तेल का मुख्य घटक है, तो जो लौंग का तेल होता है, तो लौंग के तेल का मुख्य घटक क्या कहलाता है? तो यूजेनॉल कहलाता है, यूजेनॉल। ठीक। अगला कि गम ग्लैंड, जो गोंद ग्रंथियां होती हैं, तो गोंद ग्रंथियां गम ग्लैंड्स जो होती हैं वह किसमें पाई जाती हैं? तो जो बबूल होता है, अकेशिया, या इसको सामान्य नाम पे बबूल बोलते हैं, तो इसमें क्या कौन सी पाई जाती हैं? गम ग्लैंड्स, गोंद ग्रंथियां। ठीक। अगला है रेजिन ग्रंथियां, तो रेजिन ग्रंथियां किसमें पाई जाती हैं? तो ये पाइनस में पाई जाती हैं। नेक्स्ट है मूल रोम होते हैं, तो जो रूट हेयर्स होते हैं वह कैसे होते हैं? तो ये यूनिसेलुलर होते हैं, यूनिसेलुलर मतलब एक कोशिकी होते हैं। ठीक। अगला कि हाइपोडर्मिस अनुपस्थित होती है, तो जो हाइपोडर्मिस होती है वह किसमें अनुपस्थित होती है? तो जो डाइकॉट रूट्स हो गई और मोनोकॉट्स रूट्स में, मतलब एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री जड़ों में, एक बीजपत्री एवं द्विबीजपत्री जड़ों में। नेक्स्ट है कि वर्षी खुला संवहन पुल, तो जो ओपन वेस्कुलर बंडल होता है वह किसमें पाया जाता है? तो डाइकॉट में पाया जाता है, द्विबीजपत्री में, द्विबीजपत्री में। ठीक। अगला है अवर्धी बंद संवहन पुल, तो जो क्लोज्ड वेस्कुलर बंडल होता है, तो क्लोज्ड वेस्कुलर बंडल होता है वह किसमें पाया जाता है? तो यह मोनोकॉट में पाया जाता है, एक बीजपत्री में।
एक बीजपत्री में। अगला है कि दारू केंद्र की जो जाइलम होता है, यानी कि जो दारू केंद्र की मतलब जो जाइलम की यानी कि स्थिति के बारे में, तो इस दारू केंद्र की मतलब हाइड्रोसेंट्रिक, तो मतलब इसका होता क्या है दारू केंद्र की का कि जो जाइलम होता है वह जाइलम कहाँ स्थित होता है, केंद्र में। तो आंसर क्या जाएगा, जाइलम केंद्र में स्थित होता है। दारू केंद्र की का मतलब क्या है कि जो जाइलम है वह कहाँ स्थित है, केंद्र में स्थित है। अगला है कि लेप्टोसेंट्रिक पोषवाह केंद्री, तो जो लेप्टोसेंट्रिक पोषवाह केंद्रीय होती हैं वह कौन होती हैं, तो फ्लोएम केंद्र। दे, देखो जैसे दारू केंद्रीय है वैसे लेप्टोसेंट्रिक, तो जो फ्लोएम होता है वह कहाँ स्थित होता है, तो केंद्र में, फ्लोएम केंद्र में स्थित। अगला है मध्य आदि दारू अवस्था, तो मध्य आदि दारू अवस्था क्या कहलाती है, तो मतलब कि जो प्रोटोजाइलम हो गए और मेटाजाइलम द्वारा घिरा हुआ, तो मतलब जैसे जो फर्न होते हैं, फर्न में देखे होंगे कि जो प्रोटोजाइलम होता है वह किसके द्वारा घिरा रहता है, मेटाजाइलम के द्वारा। ठीक, प्रोटोजाइलम का प्रोटोजाइलम का मेटाजाइलम से घिरा होना, मेटाजाइलम से घिरा होना। नेक्स्ट है कि एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है, तो जो एक सामान्य शुष्क, शुष्क सेल होती है तो उसमें जो विद्युत अपघट्य होता है वह कैसा होता है, तो रासायनिक होता है। ठीक, रासायनिक। अगला है एक सूखी सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है, तो जो सूखी सेल होती है तो सूखी सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है, तो अगर बात करें, क्वेश्चन है कि एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है, तो सामान्य सेल में जो विद्युत अपघट्य होता है वह कौन होता है, तो जस्ता होता है। अगला है एक सूखी सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है, तो इसमें कौन सी ऊर्जा पाई जाती है, तो इसमें रासायनिक ऊर्जा पाई जाती है, रासायनिक ऊर्जा। नेक्स्ट है कि द्विबीजपत्री तने में जो मज्जा होती है तो वह कैसी होती है, तो सुविकसित होती है, सुविकसित होती है। ठीक, अगला क्वेश्चन, कि द्विबीजपत्री जड़ों में संवहन पूल, तो जो द्विबीजपत्री जड़ें होती हैं तो उनमें जो संवहन पुल होता है वह कैसा होता है? तो अगर बात की जाए कि इनके संवहन पुल की तो कैसा होता है? अरी होता है और खुला हुआ होता है, अरी होता है और खुला हुआ। ठीक, और बात करें एक बीजपत्री जड़ों में संवहन पुलों की संख्या तो कितनी होती है? तो छह से अधिक होती है। नेक्स्ट है कि एक बीजपत्री जड़ों में मज्जा, तो जो एक बीजपत्री जड़ होती हैं तो उनमें मज्जा कैसा होता है? तो सुविकसित होता है, सुविकसित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पृष्ठाधारी पत्तियाँ पाई जाती हैं, तो जो पृष्ठाधारी पत्तियाँ होती हैं वह कहाँ पाई जाती हैं? तो द्विबीजपत्री में, डाइकॉट में, द्विबीजपत्री में। अगला नेक्स्ट है कि समद्विपार्श्व पत्तियाँ पाई जाती हैं, तो जो समद्विपार्श्व पत्तियाँ होती हैं वह किसमें पाई जाती हैं? तो एक बीजपत्री में, एक बीजपत्री में। अगला है कि द्वि द्वितीयक वृद्धि पाई जाती है, तो जो सेकेंडरी ग्रोथ होती है तो वह किसमें पाई जाती है? तो जिम्नोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म के कास्ट में और जो डाइकॉट प्लांट होते हैं उनमें। तो जिम्नोस्पर्म, जिम्नो लिखते हैं, स्पष्ट रूप से लिख दें, है ना, जिम्नोस्पर्म एवं द्विबीजपत्री पादपों में, द्विबीजपत्री पादपों में। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रंभ के अंदर द्वितीयक वृद्धि होती है, तो जो रंभ होते हैं, स्टील होते हैं, तो उनके अंदर जो द्वितीयक वृद्धि होती है वह कैसी होती है? यानी कि पुली होती है। ठीक, तो किसके द्वारा? जो पोली कैम्बियम होती हैं उसके द्वारा होती है, तो पोली कैम्बियम के द्वारा, कैम्बियम द्वारा। रंभ के बाहर द्वितीयक वृद्धि, तो देखो रंभ के अंदर और रंभ के बाहर, तो जो रंभ के अंदर हुई तो पोली कैम्बियम के द्वारा, और जो रंभ के बाहर होती है तो कॉर्क कैम्बियम के द्वारा होती है, कॉर्क कैम्बियम के द्वारा।
अगला है गर्मी में बनने वाली काष्ठ, तो जो गर्मी में काष्ठ बनती है तो उसको क्या बोलते हैं? तो बसंत काष्ठ। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सर्दी पतझड़ में बनने वाली काष्ठ, तो जो सर्दी और पतझड़ में बनती है तो उसको क्या बोलते हैं? पतझड़ काष्ठ। अगला है वार्षिक वलय, तो वार्षिक वलय क्या कहलाता है कि वसंत काष्ठ की एक वलय और पतझड़ काष्ठ की एक वलय, दोनों को मिला करके जो बनता है उसको क्या बोलते हैं? वार्षिक वलय। तो बसंत काष्ठ की एक वलय प्लस पतझड़ काष्ठ की एक वलय। अगला है कि सर्वाधिक स्पष्ट वार्षिक वलय बनती है, तो सर्वाधिक जो स्पष्ट रूप से वार्षिक वलय किसमें बनती है, तो यानी कि कहाँ बनती है, तो समशीतोष्ण क्षेत्र में बनती है, समशीतोष्ण क्षेत्र में। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।